दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस्ट एप से लोन लेने का सही तरीका क्या है दोस्तो अगर आप भी किस्ट एप में लोन के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो को चुना है, इस वीडियो में आपके लिए जो है complete जानकारी देखने को मिलेगी, कि कैसे इस application में आप loan के लिए apply कर सकते हैं, आपको जो भी loan amount मिलता है, उस पर जो है कितना interest लगता है, कितने समय के लिए मिलता है, तो सारी जानकारी मैं आ लाइकन वाला बटन है, उसको भी प्रेस कर लिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए उस तरह के काम के intensity वीडियो लात रहते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है loan apply करने के लिए, सबसे पहले आपको जो है play store पे आजाना है, play store पे आने के बाद में यहाँ पर इसमें अपना account याने की registration करना है, registration आप यहाँ पर दो तरीके से कर सकते हैं, पहला यहाँ पर अपने mobile number से कर सकते हैं, दूसरा अपना यहाँ पर Google account याने की mail ID के दो कर सकते हैं, दूसरा आप यहाँ पर Facebook के दो कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर mobile number से करूँगा, तो मैं अपन मोईल नम्बर यहाँ पर इंटर कर देता हूं, मोईल नम्बर इंटर करने के बाद पर आपके नमबर पर OTP कोड जाएगा, उस OTP कोड को आप यहाँ पर love करेंगे, और continue के option पर click करने के पाद में आपसे यहाँ पर दबारा से permission मागेगा जैसे कि आपके SMS की permission, आपकी location की permission और आपके contact की यहाँ पर आपसे permission मागता है तो आपको यहाँ पर read and accept के option पर click करेंगे तो सारी permission को आप यहाँ पर allow कर देंगे उसके बाद में जो अगला interface आपके थाब में open होगा वो इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है free cash up to 6 लाग रुपए और easy repayment जो है आप इसमें यानि कि 36 month यानि कि जो है आप 3 साल तक कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तो 6 लाग लिखा है लेकिन आपको जो है आप पर 6 लाग तक का loan नहीं दिया जाता है इसमें आपको थोड़ी कम amount में loan मिलता है तो मैं apply करूंगा उसके बाद में देखते हैं मुझे जो है आप पर कहते हैं कितने रुपय का approval मिलता है लेकिन दोस्तो अगर आप एक student है या आप एक self employment है तो आपको इस application में जो है loan मिल जाता है आपने पहले कभी loan के लिए apply नहीं किया है फिर भी आपको जो है इसमें loan मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको loan लेने के लिए सबसे पहले आपको apply now का option मिल रहा है आपको इस option पर click कर देना है इस option पर click करने के बाद में आप यहाँ पर देखोगे तो आपको जो है उपर यहाँ पर देख जाएगा कि इस application में आप जो है 30,000 तक का loan यहाँ पर ले सकते हैं stand की stand औ और यहाँ पर दोस्तों आपको जो पैसा है वो यहाँ पर तीन step पे आपको मिल जाता है पहला आपको जो अपने basic detail को feel करना होता है उसके बाद में आपको पैसे मिलते हैं वो आपके bank account में transfer कर दिये जाते हैं तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है apply करते हैं तो आपको यहाँ पर उपर let's start का option मिलेगा आप इस option पर click कर देंगे तो जैसे आप इस option पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ यहाँ पर processing चलेगी तो आपको यहाँ पर कुछ second का wait कर लेना है उसके बाद में यहाँ पर लिखा है enter pen card number तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना pen card number यहाँ पर डाल देना है और continue के option पर click कर देना है अगर आपके पास pen card नहीं है तो आप यहाँ पर don't have a pen card के option पर click कर देंगे यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास pen card नहीं है फिर भी आपको यहाँ पर loan मिल जाता है उसके लिए आपको कोई other document देने की यहाँ पर आप इसकता बढ़ेगी तो चले मैं अपना यहाँ पर pen card number डाल देता हूं और continue के option पर click कर देता हूं तो जैसे आप यहाँ पर pen card का number डालके यहाँ पर प्रोशीट के option पर click करेंगे तो उपर आपका यहाँ पर pen card जो है verify हो जाता है उसके बाद में यहाँ पर आपका न इस तरह से सो हो जाएगा अब यहाँ पर दोस्तो ऊपर जो है आपको आपका नाम बिलेगा यहाँ पर आपको अपना gender select करना है उसके बाद में यहाँ पर अपनी rate of birth को डालना है यहाँ पर आपको अपना married status जो है यहाँ पर select कर लिना है कि married है या unmarried है यहाँ पर आपको father का नाम डालना है और proceed के option पे click कर देना है proceed के option पे click करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपकी जो pen का details है वो यहाँ पर हो जाती है उसके बाद में दोस्तों आपको जो है यहाँ पर अपनी केवाइसी को करना होता है तो केवाइसी करने के लिए आपको यहाँ पर Facts आधार Using Digilocker का Option मिलेगा आप इस पर क्लिक करेंगे और अपना आधार का नमबर डालेंगे उस पर एक OTP Code जाएगा आपके रेश्टेट मॉयल नमबर पे वो अपना नमबर पर OTP Code को डालेंगे और यहाँ पर जो है उसके बाद में अपनी SELP को अपलोड करेंगे Confirm and Continue के Option पर क्लिक कर देंगे Confirm and Continue के Option पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपके थामने कुछ Processing के लेगी तो आपको यहाँ पर कुछ Second का बेट कर लेना है उसके बाद में यहाँ पर आपको जो भी approval मिलेगा वो यहाँ पर 100 हो जाएगा तो जैथा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे यहाँ पर 10,500 रुपए का approval मिला है यहाँ पर आपको सारी detail देखने को मिल जाएगी कि यहाँ पर आपको जो है कितना रुपए आपके bank account में वेज़ा जाएगा टोटल आपको interest यहाँ पर कितना लग रहा है कितने रुपए की आपकी जो है यहाँ पर EMI बनेगी और कितने दिर में आपको जो है इसका repayment करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं 9881 रुपए मेरे bank account में आएंगे बागी जो पैते है यहाँ पर processing के फीज के कर जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों मेरी EMI जो है यहाँ पर दो मेनी की ही बनेगी इसको लेनी के लिए आपको यहाँ पर add bank की option पर click कर देना है add bank की option पर click करने के बाद में यहाँ पर आपको जो है अपना IPC code डालना है account number डालना है दोबारा से account number डालना है और account holder का नाम डालना है यहाँ पर आपको अपना account type select करना है कि आपका account saving है या current है या कोई other category का है तो आप यहाँ पर select कर लेंगे उसके बाद में प्रोशीट के option पर click करने के बाद में यहाँ पर दूस्तों आपके account की सारी details आ जाएगी यहाँ पर IPC code जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा यहाँ पर जो भी आपने डाला है उसका यहाँ पर नाम आपको नीचे सोग जाएगा कि आपकी bank का नाम क्या है उसके बाद में आपको यहाँ पर प्रोशीट के option पर click करने के बाद में यहाँ पर आपकी सारे यही इंटरफेस आ जाएगा अब आपको यहाँ पर accept offer के option पर क्लिक कर देना है accept offer के option पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं disappointment in process की आपको जो भी loan amount मिला है वो आपके bank account में एक से लेकर 2 गंटे की बीच में आपके account में transfer कर दिया जाएगा तो आपको यहाँ पर कुछ देर तक का beta कर लेना है beta करने के बाद में आपको यहाँ पर homepage पना है homepage पर जाने के बाद में यहाँ पर दूस्तों आपका जब loan आपके bank account में चला जाता है तो इस तरह से आपका homepage कुछ open होगा तो यहाँ पर आप जो है सारी detail देख पाएंगे कि किते रुपए की आपकी EMI बनी है कैसे आपको pay करना है तो देख सकते हैं 5,371 रुपए की मेरी दो मेहने की EMI बनी है अगर आप इसको फुल पेमेंट यहाँ से रिपेमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पुल पेमेंट सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो मिलते हैं किसी नेस्ट वीडियो में तब तक लिए जहन बंदे मातरम धन्नवाद